क्लास टेंथ अभी एक छोटा स्टेप है हमारी लाइफ में, उसके बाद बहुत सारे स्टेप अभी आगे आएँगे, ओके। तो हमें आगे बढ़ना है, हमें वहीं नहीं रुके रहना है। तो क्लास टेंथ का रिजल्ट आ चुका है। अब बहुत सारी बातें होंगी टॉपर्स को लेके कि किस स्कूल से कौन टॉपर बना है, पूरे स्टेट में कौन टॉपर बना है, उन सभी के बारे में अब ज़्यादा बातें की जाएंगी, करनी भी चाहिए, अच्छी बात है। बट टॉपर्स बच्चों के चक्कर में हम लोग क्या करते हैं, जो बच्चे पास नहीं हो पाते हैं हम उन बच्चों को निगलेक्ट कर देते हैं, उनके बारे में बात करना छोड़ देते हैं। अगर सभी लोग टॉपर्स के बारे में बात करेंगे तो जो हमारे स्टूडेंट फेल हुए हैं उनके बारे में बात कौन करेगा? मेहनत तो उन्होंने भी की होगी, किसी सब्जेक्ट में उनके जो मार्क्स है वो कम रह गए होंगे, जिसकी वजह से वो लोग क्लास टेंथ पास नहीं कर पाए हैं या उनकी सप्ली आ चुकी है। तो उन लोगों के बारे में बात कौन करेगा? जो क्लास टेंथ का स्टूडेंट होता है उसके मन में बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं कि मेरे साथ वाले जितने भी स्टूडेंट है या जो मेरा फ्रेंड है वो भी पास हो गया है, सिर्फ मैं ही फेल क्यों हुआ हूँ। तो उनके मन में बहुत सारी चीज़ें चलती है कि ये मुझे फैमिली में क्या कहेंगे, मेरे फ्रेंड्स मेरा मजाक उड़ाएंगे, वो सब आगे निकल जाएंगे, मैं पीछे रह जाऊंगा, मुझे दोबारा से स्टडी करनी पड़ेगी। उन सभी स्टूडेंट के बारे में ज़्यादा बात क्यों नहीं की जाती है? तो जितने भी पेरेंट्स हैं, जितने टीचर्स हैं, उन सभी का ये फ़र्ज़ बनता है कि तो जो लोग टॉपर्स बने, जो लोग पास हुए हैं, उनकी तो आप लोग तारीफ़ करते हो, बट जो लोग फेल हुए, जिनकी सप्ली आई है किसी एक सब्जेक्ट में या दो सब्जेक्ट में, तो उन लोगों को समझाना भी आपका ही काम है। उनके ऊपर अब प्रेशर नहीं देना है, उनको समझाना है। जैसा आपको पता है कि आजकल जो बच्चे हैं वो ज़्यादा प्रेशर हैंडल नहीं कर पाते हैं और उल्टे सीधे जो स्टेप है उनको उठा लेते हैं। तो उन सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए जो पेरेंट्स हैं उनका फ़र्ज़ बनता है कि बच्चों को आराम से समझाएं कि ये सिर्फ एक एग्ज़ाम था, अगर आप पास नहीं हुए तो ऐसा नहीं है कि जो हमारी पूरी ज़िंदगी है वो ख़त्म हो गई है, ठीक है। अगर आपकी सप्ली आई है तो आप अगर एक महीना दो महीना अच्छे से तैयारी कर लोगे तो आप अच्छे मार्क्स लेके भी आ सकते हो। अगर आपके मार्क्स थोड़े से कम हैं तो आप उनकी रीवैल्यूएशन या रीचेकिंग भी करवा सकते हो, ठीक है। बट अगर बात एक दो मार्क्स की होती है तब आप रीचेकिंग करवा सकते हो, बट अगर सात आठ नंबर की बात है तो वो रीचेकिंग में भी पूरे नहीं होते हैं। तो बेहतर है कि आप बच्चे को मोटिवेट करो, उसे गाइड करो, उसे एक दो हफ्ते का थोड़ा टाइम दो कि वो ज़्यादा प्रेशर ना ले, उसको थोड़ा काम डाउन करो, उसको समझाओ कि अगर आप पास नहीं हो पाए तो कोई बात नहीं, एक दो महीना आप तैयारी कर लो, आप दिसंबर या सितंबर में जब भी एग्ज़ाम होगा आप दोबारा से दे सकते हो और पास हो सकते हो।
तो बच्चों को प्रेशराइज नहीं करना है, उनको सही रास्ता दिखाना है। तो ये जो काम है वो किसका है? वो भी पेरेंट्स का है। और जो टीचर्स है उस सब्जेक्ट के, ये उनका काम भी बनता है कि वो बच्चों को गाइड करें, कि बच्चों को स्कूल में बुलाएँ, उनको सामने बिठाएँ, उनसे आराम से बात करें, उनको समझाएँ कि बेटा अगर आप लोग पास नहीं हुए तो कोई बात नहीं, आपको किसी भी तरह की कोई भी हेल्प चाहिए आप हमें कह सकते हो, ठीक है। तो इन माय ओपिनियन ये टीचर्स का भी फ़र्ज़ है कि वो बच्चों के लिए थोड़ा सा टाइम निकालें, उनको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो समझाएं। जैसे मान लो किसी की मैथमेटिक्स में सप्ली आती है तो वो टीचर का फ़र्ज़ है कि वो बच्चे की जो कमी है उसको पहचाने कि बच्चे में कमी कहाँ पे है। अब जैसा हमें पता है कि सारे बच्चे एक जैसे नहीं होते हैं, तो उन बच्चों के लिए अगर आप थोड़ा सा समय निकाल पाओ तो उन बच्चों का थोड़ा भला हो जाएगा। तो सभी टीचर से एक रिक्वेस्ट भी है कि अगर आप उन बच्चों के लिए भी थोड़ा समय निकाल पाओ, हफ्ते में अगर आप उनके लिए दो दिन भी निकाल पाओ, स्कूल में उनके लिए कोई एक्स्ट्रा क्लास रख लो, तो भी उन बच्चों का भला हो सकता है। ओके, तो बाकी जितने भी स्टूडेंट हैं जिनकी अगर मैथमेटिक्स में सप्ली आई है या मार्क्स बहुत ही कम है, तो उन लोगों के लिए मैं सिर्फ इतना कर सकता हूँ कि आप लोग मेरी वीडियोस मेरे चैनल पे देख सकते हो, फ्री में मैथमेटिक्स सीख सकते हो, आपसे कोई पैसा नहीं मांग रहा है। आप जितने मर्जी बार वीडियो को देखो, पूरी की पूरी एक्सरसाइज वहाँ पे कंप्लीट करके दी गई है, हिंदी लैंग्वेज में दी गई है, आप उसको अच्छे से समझ सकते हो। एक एक क्वेश्चन वहाँ पे करवाया गया है। तो, तो आप क्या कर सकते हो, यूट्यूब पे जाके मेरे चैनल को सर्च कर सकते हो, MOHIT ki PAATHSHALA, जहाँ से आप क्लास टेंथ की सभी वीडियोस को देख सकते हो। ट्रिग्नोमेट्री हो गया, अगर आप मेरी वीडियोस भी एक महीना देखते हो या डेढ़ महीना दो महीना देखते हो, फिर भी आप लोग क्लास टेंथ का जो एग्ज़ाम है उसको पास कर लोगे। तो अगर आप मेरी वीडियोस को देखते हो तो आपका जो एग्ज़ाम है वो क्लियर हो जाएगा। ओके, बाकी फिर भी किसी को कोई डाउट हो तो वो मुझे व्हाट्सएप भी कर सकता है, कॉल भी कर सकता है। तो जितना हो सके मैं सभी स्टूडेंट की हेल्प करने की ट्राई करूँगा और किसी भी तरह की फ़ीस आपसे नहीं ली जाएगी। मैं चाहता हूँ कि आप सभी अच्छा करें, अगली क्लास में जाएं और प्रेशर ना लें। ओके, तो जितने भी स्टूडेंट हैं जो पास नहीं हो पाए हैं उन सभी को निराश होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप थोड़ा समय लीजिए, एक हफ्ते का समय लीजिए, दस पंद्रह दिन का समय लीजिए, अपने आप को थोड़ा काम डाउन करिए, नेगेटिविटी से थोड़ा दूर रहिए, उल्टे सीधे थॉट अपने माइंड में मत लाइए। क्लास टेंथ अभी एक छोटा स्टेप है हमारी लाइफ में, उसके बाद बहुत सारे स्टेप अभी आगे आएंगे। ओके, तो हमें आगे बढ़ना है, हमें वहीं नहीं रुके रहना है। कोई बात नहीं, आप लोग फेल हो गए, आपकी सप्ली आ गई तो वो क्लियर हो जाएगी, थोड़ी सी मेहनत करने की आवश्यकता है। ओके, तो जितने भी स्टूडेंट हैं निराश नहीं होना है, होप नहीं छोड़नी है। और जितने भी पेरेंट्स हैं अपने बच्चों का ध्यान रखिए, उनको समझाइए, प्रेशराइज मत कीजिए, उनको डांटना बिल्कुल भी नहीं है, थोड़ा समझाइएगा। और जितने भी टीचर्स हैं प्लीज़ सभी बच्चों की हेल्प कीजिए।